दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel teaching exam overload पे। तो DElEd 1st semester का जो आज हिंदी का पेपर हुआ था उसका हम एनालिसिस करते हैं। पेपर बहुत इजी आया था, सब प्रीवियस ईयर पेपर से ही प्रश्न पूछे गए थे, हूबहू 2019 के पेपर से प्रश्न बना था। तो आज के सेशन को स्टार्ट करने के पहले हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलिए, आज का वस्तुनिष्ठ प्रश्न था, मूल स्वर क्या है? तो आप सभी को पता ही है, जो मूल स्वर होते हैं आ ई उ ऋषि, इसके विकल्प टू सही हो जाएगा। किन वर्णों में अर्धस्वर कहा जाता है? तो किन वर्णों को अर्धस्वर कहा जाता है बताइए आप लोग। तो या वा को कहा जाता है, तो इसका विकल्प एक सही हो जाएगा। यानी पहले प्रश्न में जिसने दूसरा विकल्प लगाया है उसका सही है, और दूसरे प्रश्न में जिसने पहला विकल्प लगाया है या वा उसका सही है। ठीक, पेपर पूरी तरह से मुझको नहीं मिल पाया, धुंधला हुआ आया था, लेकिन जैसा भी पेपर पहुंचा है मेरे पास उस हिसाब से मैं आपको सॉल्व करवाता हूं। चलिए, तो मैंने सब कॉपी में नोट किया है। मूल स्वर जो होते हैं आ ई उ ऋषि चार होते हैं, जिसका विकल्प दो सही हो जाएगा पहले वस्तुनिष्ठ प्रश्न का, दूसरे का पहला विकल्प सही हो जाएगा या वा। अर्धस्वर जो होते हैं या वा होते हैं। ठीक, निम्न अक्षर में महाप्राण होते हैं, तो महाप्राण जो है तीसरा में आया तो उसमें हा विकल्प सही था। ठीक है, तो तीसरे वस्तुनिष्ठ प्रश्न का तीसरा विकल्प सही था हा। चौथा प्रश्न था, निम्न में से कौन सा शुद्ध शब्द है? तो वानर उसमें शुद्ध था। कौन सा? वानर, उसका वानर विकल्प सही था। अगला प्रश्न पांचवा वस्तुनिष्ठ प्रश्न था, जंगम का विलोम शब्द क्या होगा? तो जंगम का विलोम शब्द जो होगा वो स्थावर हो जाएगा, दूसरा विकल्प सही था, जंगम का स्थावर। ठीक, तो वस्तुनिष्ठ के पांच प्रश्न थे। आप लोगों ने अगर पहले में दूसरा विकल्प लगाया है तो आपका सही था, दूसरे में पहला विकल्प लगाया है या वाह तो आपका सही प्रश्न था, तीसरे वस्तुनिष्ठ प्रश्न में अगर आपने हाँ विकल्प को लगाया है महाप्राण में तो आपका सही था, चौथे में आपने वानर पे सही टिक लगाया है तो आपका सही था, पांचवें में आपका स्थावर हो जाएगा। तो ये पाँच नंबर आपके वस्तुनिष्ठ प्रश्न से आसानी से मिल गए होंगे क्योंकि इजी था। उसके बाद अब हम अतिलघुत्तरीय प्रश्नों को देखते हैं। तो अतिलघुत्तरीय प्रश्नों में पूछा गया था स्वराघात किसे कहते हैं। तो स्वराघात हम उच्चारण ध्वनियों के समुचित आरोह अवरोह को हम स्वराघात कहा जाता है। इसकी कई परिभाषाएं हैं, आपने जो भी लिखा होगा वो भी सही होगी। तो मैंने अपने हिसाब से उच्चारण ध्वनियों के समुचित आरोह या अवरोह को स्वराघात कहा जाता है, या कंठ से जो बोला जाता है उसको हम स्वराघात कहते हैं। तो आप लोग कुछ भी इसका लिखे होंगे वो सही होगा। पार्श्विक वर्ण क्या होता है? तो पार्श्विक वर्ण का उदाहरण पूछा गया था आपसे, मैंने परिभाषा सहित आपको बता दिया है। जिन वर्णों के उच्चारण में पास से ध्वनियों का आगमन होता है पार्श्विक व्यंजन कहलाता है। तो पार्श्विक वर्ण में क्या होता है? पार्श्विक वर्ण का उदाहरण होता है, पार्श्विक व्यंजन का मैंने आपको बताया है। पार्श्विक वर्ण का अगर पूछा गया होगा तो ला हो जाएगा, इसका ला हो जाएगा, इसको भी आप लोगों ने लिख लिया होगा पार्श्विक उदाहरण। और पार्श्विक व्यंजन के भी का खा गा घा टा ठा डा आदि कई होते हैं। अगर पार्श्विक वर्ण पूछा गया था तो ला हो जाएगा उदाहरण। ठीक, लिपि किसे कहते हैं, अगला प्रश्न था। तो किसी भी भाषा की लिखावट या लिखने को ढंग को लिपि कहते हैं। लिपि किसे कहते हैं? किसी भी भाषा की लिखावट या लिखने के ढंग को हम लिपि कहते हैं। उसके बाद पूछा गया था उन उन्नति का विलोम क्या होगा? तो उन्नति का विलोम होगा अवन अवनति हो जाएगा, आर्य का अनार्य हो जाएगा, अनार्य। ठीक, तो आप लोगों ने इसको भी लिख लिया होगा। उसके बाद अगला प्रश्न था कारक किसे कहते हैं, तो इसको तो आप लोग लिख ही लिए होंगे। उसके बाद आपसे पूछा गया था अपादान कारक का चिन्ह लिखिए। तो अपादान कारक का चिन्ह क्या होता है? कर्ता ने कर्म को करण से संपादन के लिए अपादान से अलग होने पर, अपादान से अलग होने पर, ठीक, अपादान से अलग होने पर। अगर इसका उदाहरण पूछा जाता तो पेड़ से पत्ते गिरते हैं, तो पेड़ से पत्ते क्या हो रहे हैं? अलग हो रहे हैं, तो इसका क्या हो जाएगा? से होता है। तो आप लोग इसको भी लिख लिए होंगे। अशुद्ध उच्चारण के कौन कौन से कारण होते हैं? तो कई कारण हो सकते हैं, इसको भी आप लोगों ने आसानी से लिख लिया होगा। कई कारण एक नंबर का प्रश्न था, आप लोग अतिलघुत्तरी भी आप लोगों ने आसानी से सॉल्व कर लिया होगा। उसके बाद पूछा गया था अयोगवाह से आप क्या समझते हैं, तो आप सबको पता है अयोगवाह उदाहरण सही जमाइए, तो आ और आहा अयोगवाह कहलाते हैं। ठीक, इसको भी आप लोग ने लिख लिया होगा। पेस्टालॉजी का रचनात्मक विधि पूछी गई थी, इसको भी आप लोगों ने लिख लिया होगा। पेस्टालॉजी विधि जो होती है इसमें बालक को सरल से जटिल की ओर ले जाया जाता है। उनको सबसे पहले अक्षरों का ज्ञान कराया जाता है, अक्षरों की आकृतियाँ विभिन्न टुकड़ों में विभाजित कर ली जाती हैं। इसके बाद टुकड़ों के योग पूरे अक्षर की रचना कराई जाती है। उनको पहले ही वर्ण सिखाए जाते हैं जो कि अधिक सरल होते हैं, तत्पश्चात कठिन वर्णों की शिक्षा दी जाती है। तो आप लोगों ने पेस्टालॉजी को भी लिख लिया होगा। उसके बाद सीरा रेखा किसे कहते हैं, या भी प्रश्न बना था, या 2019 का प्रश्न था। मैंने आपको पहले ही बताया था कि आप लोग प्रीवियस ईयर प्रश्नों को सॉल्व कर लीजिए, आप लोग उसी में से प्रश्न पूछे जाएंगे। तो पूछा गया था सीरा रेख किसे कहते हैं, उदाहरण सही समझाइए। तो वर्णों के ऊपर लगाई जाने वाली जो रेखा होती है उसी हम सीरा रेख कहते हैं। जैसे राम लिखा गया है, राम लिखा गया है जिसके ऊपर जो रेखा खींची जाती है इसी को हम सीरा रेख कहते हैं। ठीक, उदाहरण सहित आपका हो गया और परिभाषा इसकी हो गई, वर्णों के ऊपर लगाई जाने वाली रेखा को सीरा रेखा कहते हैं। आप लोग इसको भी सॉल्व कर लिए होंगे। उसके बाद अगला प्रश्न था वर्णों का क्रमशः उदाहरण स्थान लिखिए। तो वर्णों का क्रमशः उदाहरण स्थान भी आप लोग लिख लिए होंगे। ठीक, जैसे का वर्ग, पांच वर्ण होते हैं, चा वर्ग, टा वर्ग, टा वर्ग, पा वर्ग, कंठ, तालु, मूर्धा, सब इसको आप लोग लिख लिए होंगे। ठीक, उसके बाद आया था लिखित अभिव्यक्ति का महत्व बताइए। तो लिखित अभिव्यक्ति क्या होती है? जिसको हम लिख कर व्यक्त करते हैं उसे हम लिखित अभिव्यक्ति कहते हैं। इसके महत्व के बारे में आप बता सकते हैं। ठीक, उसके बाद वर्णों को लिखते समय सावधानियां पूछी गई थी आपसे। तो वर्णों से लिखते समय आप लोगों ने सावधानियां बहुत सी होती हैं। आप लोग पेंसिल कैसे पकड़ना है ये पूरा इसको भी बना के आप लोग लिख लिए होंगे। दो नंबर इसमें आपको हो जाएगा। वाचन किसे कहते हैं? तो वाचन दो प्रकार के होते हैं, शास्त्र वाचन, मौन वाचन। इसको मैंने पढ़ाया भी था, तो आप लोग इसको भी सॉल्व कर लिए होंगे आसानी से। तो पेपर बहुत ईजी आया था, अगर जिसने थोड़ा बहुत भी मेहनत की होगी, प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व किए होंगे, वो लोग आसानी से पेपर को सॉल्व कर लिए होंगे। तो ये आपका पूरे पेपर का पूरा एनालिसिस था।
सब प्रीवियस ईयर से प्रश्न पूछा गया था, तो आप लोग इसको आसानी से सॉल्व कर लिए होंगे। तो जैसा कि आप सभी को पता ही होगा, मैंने जो मैथ की मैराथन ली थी फर्स्ट सेमेस्टर के लिए, उस मैथ के मैराथन से पूरे छः से सात प्रश्न फंसे थे। अगर ना हो तो आप लोग वीडियो खोल के प्ले करके देख सकते हैं। लघुत्तरी के तो नौवीं जो नौवां सवाल जो था हूबहू पूरा सेम टू सेम सवाल आ गई थी। उसके बाद अति लघुत्तरी से भी तीन चार प्रश्न पूछे गए थे। मैराथन से मेरे पूरे पड़े, तो मैंने अपने मैरा एक मैराथन ली थी, मैंने आप लोगों को बोला था आप लोग देख लीजिए मैथ में आप लोग आग लगा देंगे। तो जिसने भी मेरी मैराथन देखी होगी मैथ की, उसका मैथ बहुत ही अच्छा पेपर गया होगा। तो आज का सेशन हम यहीं समाप्त करते हैं। अगर आप C TET, U P TET, D El Ed, B T C आदि या बी एड आदि की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, क्योंकि हमारे चैनल पर सी टेट, यूपी टेट एवं टीचिंग लाइन की जितनी भी परीक्षाएं होती हैं सबकी तैयारी कराई जाती हैं। तो मैं आशा करता हूँ सेशन आपको आसानी से समझ में आया होगा। तो आज का सेशन हम यहीं समाप्त करते हैं। कल फिर मिलते हैं किसी नए सेशन के साथ। तब तक हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।